हाई गईस एन विलकॉम बाक तो दी चैनल दीपच्च जादव एजूकेशन विलकॉम डी डेली करेंट अफियर्स ऑफ 7 जनवरी 2023 तो गाईस आज है तारिक 7 जनवरी 2023 और है सैटरडे आज की तरिक से जितने भी most important current affairs बनेंगे उन सभी current affairs को हम यहाँ पर डीटेल से discuss करेंगे ये विडियो UPSC और State PSC के point of view से बहुत ज़्यादा important होता है तो चलो शुब आरम करते हैं लेकिन उससे पहले बता दूँ रोजाना पांच बजे आपको ये विडियो इसी चनल पर राइट टाइम पांच बजे मिल जाता है तो कौन-कौन आज अपने समय पर उठ चुका है जरा नीचे comment section में बता दो क्योंकि daily basis पर काफी सारा लोगों ने अपने study का एक हिस्सा बना लिया है इस particular video को आगे आते हैं देखो इस video के अंदर हम majorly in express के उपर तो focus करेंगे ही करेंगे उसके सासाथ P.I.B. और down to earth जैसे important articles के उपर भी जोड देने वाले हैं क्योंकि आपके examination के लिए बहुत relevant है एक बात ध्यान से सुनना वीडियो का अगर आपने अंत miss कर दिया है तो वीडियो का सबसे important part आपने आपर छोड़ दिया है क्योंकि वीडियो के last में आपको test series दी जाएगी यानि पूरा वीडियो को अच्छे से सुनो last में आपको prelims rapid fire का test दिया जाएगा उस test को attempt करना और आपका कितना score आया है वो नीचे comment section में लिखना आपको वो prelims के लिए तयार करेगा क्योंकि वो सारे के सारे questions बिल्कुल UPSC की तरह prelims में जैसे पूछे जाते हैं उसी प्रकार से frame किया जाते हैं daily basis पर आप आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस lecture का PDF चाहिए तो क्या करना है सबसे पहले download करना है टेलिग्राम दन उसके बाद जाके search box में टाइप करना दीपक चैद वेजूकेशन UPSC आगे जरूर लगा देना आपको यह वला चनल मिल जाएगा यहां से आप daily basis पर इस lecture के PDF को download कर पाओगे साथी साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में personally connect करना चाहते हो तो क्या करना है इंस्टाग्राम पर जाना और वहाँ पर फिर से आपको दीपा यादव education लिखना है आपको मेरा profile मिलेगा 10,000 से जादा already लोग वहाँ पर जुड़ चुके हैं आप भी इस जो है ना 6.30 लोग पहुंच चुके थे 6.30 लोग जो है वो लाइव इस वीडियो को देख रहे थे अब ये बात मैं क्यों बता रहा हूँ देखो जब ये वीडियो मैंने लाइव करना स्टार्ट ही विसे एक जनवरी से वीडियो लाइव आ रहा है आपका पता है morning में 5 बचे तो उस समय पर एक का दिन तक मैंने आपको इसके बारें बताया था कि आज इतने लोग लाइव आए आज इतने लोग आए ये मैं पहले बताता था बीच में बंद कर दिया था लेकिन काफी सरे कॉमेंट्स आने स्टार्ट हो गए हैं पिछले दो-चार दिनों में कि स और यह जो पूरगबर स्क्रीन शॉट है यह मैंने नहीं किलिए यह यहाँ पर किसी जैसे कि आप जो वीडियो देख रहे हैं ना यहाँपे जितने भी स्टूडेंट्स अभी वीडियो देख रहे होंगे उनमें से यहाँपर काफी से लोग इसका स्क्रीन शॉट क्लिक कर पर डाल देते हैं तो आप मेंसे कोई भी आपर काम कर सकता है हाइस जितने भी लाइफ पहुंचते हैं उसका स्क्रीन शॉट क्लिक करके अपना जो टेलिग्राम गुरूप है ना उसमें डाल देना मैं नेक्स डे पर इसको लगा दूंगा अगर आपको इससे मोटिवेशन मिल यहां पर हम लोग यह आर्टिकल पिछले कुछ दिनों से लगातार चिर्चा में बना उपड़ा है क्या बात की जा रही है सरकार के विरोध में जैन कॉमुनिटी उतर चुकी है सड़को पर हमारे देश में कई सारी जगा पर जैन समुदाई ने बहुत जादा प्रोटेस्ट क पीछे का रीजन क्या है मैं आपको समझाऊंगा वो जो प्रोटेस्ट है ना वो जो विरोध हो रहा है वो जार्खेंड और गुजरात से लिंक हुआ है तो यहां पर क्या बड़ी-बड़ी कॉंट्रोवर्सी हुई है उसको मैं आपको समझाऊंगा तो यह जो एडिटोरेल बहुत लंबा चोड़ा आर्टिकल लिखा या था अलग लग यहां पर राइटर्स ने मिलके इस आर्टिकल को लिखा है तो मैं आपको सिंपल से शब्दों में समझाने की कोशिश करूँगा यह एक ऐसा टॉपिक है जो की एक्जामनेशन में हर साल पूछ जाता है मैं आप आपको थोड़ा सा जैनिजम के बारे में भी यहां पर बताऊंगा ठीक है आप देख पाऊगे यह न्यू डैली का पिच्चर है जहां पर लगातार यह प्रोटेस्ट किया जा रहा है जैन कमुनिटी के थ्रू आगे समझते हैं हुआ क्या जैन कमुनिटी के जो भी मेंबर् लगातार देश भरमें पर विरोद चल्लाई प्रोटेस्ट चल्लाऊ है । यह बहुत जादा इंपर्टन रहा है बहुत पवितर जगा मानी जाती है । अब इन दुनों जगा पर हुआ क्या है मैं आपको आगे थोड़ा सा बताऊंगा लेकिन इससे पहले इन दुनों जगा के बारे में थोड़ा डीटेल से देख लेता हैं पहले हम बात करेंगे समीद शिकर जी के बारे में समीद शिकर जी कहां पर इस्थित है परसनात जो हिल् आर्टिकल्स यहाँ पर पब्लिश हुए वे हैं, समिध शिकर नहीं बनेगा परेटन इस सहल विवाद के बाद के बाद के इन सरकार का बड़ा फैंसला, इस प्रकार से कई सारे जो न्यूज आर्टिकल्स वो आपको यहाँ पर पब्लिश होते वे नजर आएंगे, मैं आपको समझाओंगा पूरा मैटर के आए, यहाँ पर आपको जहारखंड का मैप देखेगा, तो जहारखंड के अलग-लग डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पर नजर आ रहे होंगे, यहाँ पर आपको धनबाद नजर आएगा, तो धनबाद के जस्ट उपर आपको यहाँ पर गिरिदी नजर आ रहा होगा तो यह जो गिरिदी है यही पर आपको यह बिसिकली परसनाथ हिल्स देखने को मिलती है और यही पर गिरिदी डिस्क्रिक्ट के अंदर ही यहाँ पर जो पहाड़िया यह परसनाथ वाली यही पर आपको यह समिद शिकरजी देखने को मिलेगा समिध शिकरजी जयन टेंपिल नजर आएगा तो एक बहुत इंपोर्टेंट टेंपिल है बहुत इंपोर्टेंट जयागा है हमारी जयन कमुनिटी के लिए ये बात आपको यह पर ध्यान में रखनी है जो दूसरी जगा है उस पर मैं अभी थोड़ दिर में आऊँगा तो जो परसनाथ है ये बेसिकली पूरे जारखंट के अंदर में एक हाइस्ट माउंटेन आपको देखने को मिलेगा एक सबसे पवित्र जगा मानी जाती है जैनिजम के लिए खासकर यहाँ पर जो बहुत सरे जो जैन के लोग है जैनिजम को फॉलो कर रहे हैं वो सब यहाँ पर घूमने जाते हैं हर साल आप देखोगे जैनिजम के अंदर दो सैक्ट साते हैं कि जैनिजम के अंदर दो अलग लग यहां पर ग्रूपस आपको देखने को मिलेंगे दिगामबराज और स्वितामबराज ठीके तो यहां पर दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट प्लेस यह माना जाता है तो शिकर जी टेंपल के बारे में आपने समझ लिया कहां पर है परसनाथ माउंटेन पर है आपसे पूछा जा सकता है कौन से स्टेट में है जहारखंट के अधर में यह भी वाद ध्यान रखना अच्छा यह टेंपल इतना की प्राप्ति करी थी यानि कि salvation को यहां पर एचीव किया था ठीके ना लेकिन यहां पर क्या होता है इन 24-3 थंकार्स में से जो 20-3 थंकार्स हैं वो यहीं पर इसी वाले टेंपल पर उन्होंने यहां पर मोक्ष की प्राप्ति करी है उन्होंने यहां पर ही salvation को एचीव किया तो 24 में से 20 तीर्थंकार ने इसी वाले टैंपल पर मोक्ष की प्राप्ति करिए इस वज़ा से यहाँ पर यह टैंपल जैनिजम के अंदर में बहुत जादा इंपोर्टेंट है यह बात आपको समझ में आ गई ठीक है ना बात क्लियर हो गई तो शम्मेश सिकर जी का इंपोर्टेंस क्या है इंपोर्टेंस मैं आपको बता दिया है कि यहाँ पर 24 में से 20 तीर्थंकार ने जो सालवेशन है जो मोक्ष है उसको यहाँ पर एचीव किया था हर साल हजारों जो जैन से वो यहाँ पर जाते हैं 27 किलोमेटर यहाँ पर लंबी पहाड़ी है उसको चड़कर जाना पड़ता है ताकि यहाँ पर जो सालवेशन स्राइंस बनाए गए हैं 20 तीर्थंकार के उनको घूमा जा सके उनको देखा जा सके तो यहाँ पर आपको यह 24 तीर्थंकार की पूरी लिस्ट देखने को मिल जाएगी तो जैनिजम में जो पहले तीर्थंकार थे वो थे लौड रिशब ठीके ना यहाँ पर आप देख पाऊगे तो यह चीज़ यहाँ पर आपने ध्यान में रखनी है आगे आते हैं नाव य पहाड़ी के उपर इस पहाड़ी के उपर इस पहाड़ी के उपर इस प्रकार से कई सारे आपको यह टांपल देखने को मिलते हैं ठीक है बात क्लियर हो गई आगया आते हैं फिर उसके बाद मैं यहाँ पर बताया यह जाता है अब यह जगह क्यों important है थनी तो यह जगह इसलिए important है क्योंकि यहाँ पर hundreds of shrines आपको देखने को मिलेंगे जो कि यहाँ पर बनाए गए हैं जब जो यहाँ पर पहले तीर थंकार थे जनिदम के वो यहाँ पर रिशब है तो जो पहले तीर थंकार थे, the first तीर थंकार of jainism, इन्होंने यहाँ पर अपनी जो टीचिंग्स वगरा है, वो यहाँ पर दी थी इस temple के उपर में, ठीके न, तो इस विसे भी यह जो जगा है, बहुत जादा important मानी जाती है, यह आपने ध्यान में रखना है, फिर कुछ और temples देखने को मिलेंगे, पाली तना temples भी आपको इसी वाली पहाड़ी के उपर देखने को मिलता है, जिसको आज से 900 साल पहले बनाया गया था, ऐसा भी यहाँ पर mention किया है, बात क्लियर हो गई, तो यह दो जगा कि तो आपने अच्छ से पढ़ लिए, अब मैं आपको समझाता है, कौन सा temple देखने को मिलता है, समेद शिकरजी वाले temple देखने को मिलता है, तो 2019 में फेबरी के महिने में जहरकंट की सरकार ने क्या किया, कि वो जो गिरिद डिस्क्रिक्ट है ना, इसको बेसिकली as a tourist spot यहाँ पे notify कर दिया, यानि कि as a tourism के spot की तरह देखा जा रहा है, लो temple है, इस पहाड़ी को एक eco sensitive zone declare कर दिया, यानि कि एक eco sensitive zone declare करने के साथ साथ में बोला गया कि यह जो area है ना, यह जो पहाड़ी है, यह basically एक तरीके से यहाँ पर potential है eco tourism का, यानि काफी सर जो लोग है वहाँ पर घूमने जा सकते हैं, घूमने फिरने के लिए जा सकते हैं, तो यह चीज़ें यहाँ पर jain community के members को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई हैं, इसी वज़ा से यहाँ पर protest किया जा रहा है, हाला कि यह चीज़ 2019 में डिक्लियर कर दी थी, लेकिन इसके बारे में jain community को अभी तक पता नहीं था, तो पहली चीज़ तो यहाँ पर यही है, इन jain community क गुसा होने के पीछे की, क्योंकि यहाँ पर जो decision है ना, इस पूरे site को एक tourist spot में बदलने के लिए, यह जो decision है, यह सरकार ने खुद से ले लिया है, यहाँ पर किसी के साथ में कोई consultation, कोई बातचीत नहीं हुई है, दूसरा यहाँ पर इनका कहना यह है, कि हम इसलिए भी oppose कर रहे हैं, क्योंकि कही ना, फिर आप देखो, यह हमारी पवित्र जगा है, और आप इसको यहाँ पर tourist के लिए open कर रहे हो, तो कोई fun वगर है के लिए हम इसको open करना नहीं चाहते हैं, साधी साथ में यहाँ पर जब tourist के लिए open किया जाएगा, तो अलग-लग activities होगी, वहा यहाँ पर जो local employment है, यानि कि लोग को रोजगार देगी, और लोग वहाँ पर poultry farms खोलेंगे, यानि कि जो chicken वगरा है, और खासात में मुरगे वगरा वो पाले जाएंगे, जो कि यहाँ पर जेन community बिल्कुल नहीं चाहती है, कि उनके पवित्र जगा पर ये सारी चीज़े क क्यों चल ला है, दूसरा protest यहाँ पर गुजरात वाला जो temple है, उसको लेकर चल ला है, गुजरात के अंदर में यहाँ पर क्या हुआ है, गुजरात के अंदर में, जो शेत्रुइंजया hills पर आपको वो temple देखने को मिलता है, वहाँ पर मैंने आपको बताया कि जैनिजम के अंदर जो पहले यहाँ पर तीर ठंकार थे रिशब ठीक है ना उन्होंने आपर अपने सर्मन्स दिये थे अपनी टीचिंग दी थी और दूसरी बात यहाँ पर बुली जाती है कि जो उनके पैर होता है ना ठीक है आपने देखा होगा अलगने जगह पर पैर बनाए जाते हैं तो उनके जो पैर है वो जो स्टेप्स वगरा है वो महाँ पर बनाए गए उनके स्टेप्स वगरा बनाए गए तो जब उनके स्टेप्स बनाए गए ना तो होता किया कि recently उनके स्टेप्स तोड़ दिये गए महाँ पर वो वेंडलाइस कर दे गए वो उनको तोड़ दिया तो basically CCTV footage के अंतर पता चलता है, एक इंसान वापर चोरी करने गया था, उसने कुछ से कुछ मिला नहीं, तो उसने याँ पर वो जो steps वो तोड़ दिये, लेकिन जैन community यहाँ पर demand करती है कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, पहली बात तो यहाँ पर वो इंसान नहीं मिला तो उस सबसे बड़ी बात यहाँ पर यहाँ कि उसने food steps क्यों थोड़ा, कहीं न कहीं आपर कोई और मामला देखने को मिलता है, तो इस वज़ा से इस particular मामले में थोड़ा और ज़्यादा investigation होना चाहिए, और ज़्यादा deeply investigation किया जाए, कि आखिरकार मामला क्या था, उसने यह food steps देखने को मिलती है, गुजरात के भावनगर डिस्ट्रिक्ट में, यहाँ पर इस प्रकार सापको अलग-लग shrines देखने को मिलता है, यह मैं आपको बताया, उसके बाद जो दूसरी जगा ध्यान रखनी है, वो सम्मिद शिकरजी जैन टेंपिल, यह आपको जारकंड के और बाते पढ़ लेते हैं, थोड़ा यह रेलिवेंट हो जाता है, देखो जो जैने जम है न, वो बेसिकली यहाँ पर 6th century BC के अंदर में आता है, जब Lord महावीरा यहाँ पर इस religion के बारे में और जधा प्रसार करते हैं, आगे यहाँ पर बढ़ाते हैं, और आप देखोगे जैनिजम के अंदर में लगबग 24 great teachers हैं, जिनके बारे में आपको बताया, 24 जो तीर थंकार से जिनको हम लोग यहाँ पर बोदते हैं, तीर थंकार वो हैं, जिनोंने यहाँ पर knowledge, यानि जो मोक्ष है, उसकी प्राप्ती करी है, meditation करने के बाद में, और जो पहले तीर थंकार पांच महावरतास देखने को मिलेंगे, आप वो महावरतास क्या हैं, आपको देखने को मिलेगा, जैनिजम के अंदर पांच important चीज़ हैं, एक अहिमसा, यानि non-valence के रास्ते पर चलना, दूसरा सत्य, यानि कि truth के ऊपर चलना, तीसरा, असत्य और अचारया, असत्य और अ जैनिजम के अंदर में, तीन important dwells आते हैं, आप से पूछा जाए, जो जैनिजम के अंदर त्री रतना है, वो क्या है, तो त्री रतना में ध्यान रखना है, जो जैनिजम में त्री रतना है, वो है, पहली बात सम्यक दर्शन, यानि की right faith, फिर है सम्यक यान, यानि right knowledge, और त जैनिजम के बारे में, आपने काफी कुछ जान लिया, फिर बात में आपर जैनिजम को दो अलगलग sections में, डिवाइड कर दिया जाता है, एक आजाते हैं, और फिर दूसरे आजाते हैं, दिगंबरास, ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है, बात clear होगे, चलो, आगे आते है ये छोड़े-छोड़े points से जो कि आपसे examination में पूछे जा सकते हैं, अगले article पर आते हैं, अब next article में भी बहुत जादा important चीज़े discuss करें गई है, मुराल पेंटिंग के बारे में चर्चा की गई है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले make sure करना, वीडियो पे जो like का button उसको प्र समझेंगे आखिरकार मुराल पेंटिंग क्या है, कैसे बनाई जाती है, इसी के basis पर आजका आपको thumbnail भी देखने को मिल जाता है, आगया आते हैं, निउस क्या निकल कर आती है, तो हाली में खबर ये निकल कर आती है, कि जो wall of peace, एक मुराल आर्ट है, एक मुराल आर्ट है, यहाँ पर 700 feet लंबी दिवार के उपर यहाँ पर बनाया गया है, जो कि यहाँ पर recently केरिला की सरकार ने इसका उदगाटन किया है, तो मुराल पेंटिंग इस वज़ए से यहाँ पर निउस में निकल कर आई है, तो आपको समझना होगा कि आखिरकार मुराल पेंटिंग है क् ठीक है न, क्योंकि आपको इसका बाग्राउंड जानना होगा, बाग्राउंड आपसे पूछ जाएगा, तो जो इंडियान मुराल पेंटिंग से ना, यह कुछ इस प्रकार की पेंटिंग से जो कि किस पे बनाई जाती है, गुफाओ के अंदर जो पैलिसिस के अंदर आजाता है, ठीक है, देखो कुछ हमारे पास में एविडेंस भी रखें, एविडेंस मतलब कुछ यहाँ पर आपके सबूत हैं हमारे पास में मुराल पेंटिंग्स के बहुत पुराने पुराने, जैसे अजन्ता, ऐलोरा केव्स के बारे में इन गुफाओं के बारे में साफी सारे एविडेंस पाए गए हैं, ठीक है, यह बात क्लियर हो गई, फिर एक बात आपसे और पूछी जा सकती है कि मुराल पेंटिंग्स को बनाने की टेकनीक क्या होती है, देखो जो टेकनीक है न मुराल पेंटिंग्स को बनाने की, यह काफी बार यहाँ पर डिसकस की बाद में इस painting में सबसे important चीज़ यहां पर यह आ जाती है कि पहले तो यहां पर हम लाइम प्लास्टर होता है ना चुने का एक पहले प्लास्टर लगाते हैं पूरी तरह से एक पतली सी परत बिचाई जाती है फिर उसके उपर painting मनाई जाती है वाटर कलर के अंदर ठीक है ना यह सब कुछ यहां पर discuss किया गया एक संस्क्रित टेक्स के अंदर में 5 से लेकर 6 सेंचरी के आसपास का जो टेक्स्ट है तो आप कह सकतो इतनी पुरानी यहां पर यह बात देखने को मिलती है मुराल पेंटिंग्स की ठीक है बात क्लियर हो गई आ गया आता है कई सारे अलग उसके आसपास जम जाता है उसका अस्तमाल कर लिया तो इस प्रकार से जो नाच्रल कलर्स हुआ करते थे उनीक अस्तमाल किया जाता था मुराल पेंटिंग के अंदर में अच्छा मुराल होता क्या है तो मिराल बेसिकली एक आर्ट वर्क है जिसको यहां पर पेंट किया जात है वो सबसे important technique है कौन सी वाली फ्रेसको वाली ठीके ना तो general term में इसको wall painting बोलते हैं लेकिन अगर specific term में बात करें तो उसको fresh को बोल जाता है तो ये बात भी ध्यान रखना है moral fresh को same ही है बात clear हो गई तो आप से यहां से भी सवाल बन सकता है next important article पर आते हैं अब ये article कुछ जादा important होने वाले हैं बहुत ध्यान से इन चीजों को सुनते हुए चलना है आप सभी लोगों को सबसे पहला article आता है कि Asian Pacific Postal Union है क्या क्योंकि आप से examination में यही पूछा जाएगा तो ध्यान रखना इसके बारे में ठीक है तो news क्या है कि इंडिया के पास में leadership आ चुकी है Asian Pacific Postal Union की और यहां पर यह सरका सरा discussion हो चुका है और इसके जो basically नई chairman है वो भी आ चुके हैं और वो basically भारत की एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है Dr. Vinay Prakash Singh तो Dr. Vinay Prakash Singh आपको देखने को मिलेंगे यह पहले हमारे member personal हुआ कर दे पोस्टल सर्विस के लेकिन अब यहां पर इनके हाथ में basically आप कर सकतो यह जो body है इस body की leadership आ जाती है चार साल तक यहां पर इस body के अंदर यह सर्व करने वाले हैं ठीक है अब यहां पर मैंने बताया इस body का नाम क्या है APPU यानि Asian Pacific Postal Union इसकी leadership भारत के हाथ में और कौन अभी यहां पर आपका सकतो लीडर बने हैं वो है Dr. Vinay Prakash Singh या आप इनका letter देख पाऊगे ठीक है तो बात यह है कि आपको पता होना चाहिए कि APPU क्या है क्योंकि ऐसे directly prelims के अंदर कई बार सवाल बनते हैं Asian Pacific Postal Union क्या है यह बेसिकलि एक Intergovernmental Body है Intergovernmental Body का मतलब है कई सारे देशों की सरकार मिलकर यहां पर काम करती है जैसे लगबग इसके अंदर 32 अलग-लग member countries है तो 32 members से पहली बात तो यही ध्यान अगनी है 32 इसके अंदर members हैं जो कि आपस मिलकर का इसके अंदर काम करते हैं 32 members कौन कोंस है एशिया और Pacific वाले रीजन के इंडिया और इंडिया के आसपास वाली Countries के members यहां पर देखने को मिलेंगे और इस बाड़ी का गोल क्या है क्यों बनाया गया उससे पहले ध्यान रखना कि जो एशिया Pacific रीजन के members यहां पर देखने क इसका में क्या है इसका में क्या है कि जो डाक होता है ना डाक संबंद यानि जो पोस्टल रिलेशन्स होता है डाक संबंद वो देशों के अंदर इंप्रूव करने का यह काम करता है जितने भी देश इसके अंदर आते हैं उनके बीच में डाक संबंद को इंप्रूव करने क में बिलकर करती हैं इसको हम एपी पी यू के नाम से जानते हैं यह मैं आपको अलड़ी बता दिया है ठीक है बात क्लियर हो गई यह हमने यह पर कुछ इंपोर्टेंट पॉइंच से वो एपी पी यू को लेकर कवर कर लिए अगला आर्टिकल काफी इंपोर्टेंट होने वाल क्या बताएगा कि एथियोपिया के अंदर जहां जहां पर अलग जानवरों में खासकर गाय बैसों में जो बिमारी फैल रही है उसके बारे में जिकर करेगा तो इस प्रकार से का इन्होंने एक मैप जारी किया है तो वह जो बिमारी है उसके बारे में चर्चा की जा रही है उस बिमारी का नाम क्या है उसका नाम है African Animal Trypanosomis ठीक है ना तो यहाँ पर African Animal Trypanosomis करके यहाँ पर यह नाम आपको देखने को मिलेगा AATB हम लोग इसको बोल रहे हैं तो यह थोड़ा सा टिपिकल सा नाम है बट यहाँ पर समझना होगा क्योंकि examination में disease को लेकर कई सारे जो questions है वो बन जाते हैं तो हाली में जो Ethiopia है इन्होंने अपना जो पहला edition है एक atlas का जो पहला edition है वो कर दिया है release उसमें क्या होगा उसमें basically एक map ऐसा होगा एक map जारी क्या है उसमें Ethiopia का ही map है और उसमें यह पता चलेगा कि Ethiopia में इस इनिन regions के अंदर में क्या है यह बिमारी फैल रही है तो जिन जिन regions के अंदर में Ethiopia के अंदर वो बिमारी फैल ही होगी ना उन उन region का पूरा का पुरा map तयार किया गया है तो Ethiopia कहाँ पर है पहले map में देख लेता है important examination पूछा जा सकता है यह आपको यहाँ पर थोड़ा map देखने को मिलेगा यह पूरा पूरा African continent हो गया African continent में यह basically horn of Africa हो गया horn of Africa में ही just उपर Ethiopia स्थित है sorry यह बड़ा सा आपको area देखने को मिलेगा यह Ethiopia देखने को मिलता है ठीक है तो यह horn of Africa हो गया आप से पूछ जाए horn of Africa क्या है तो यह horn of Africa basically चार देशों का group है यह basically एक सींग की तरह निकल रहा है ना बारिस वेसे इसको horn of Africa बोलता है तो horn of Africa में कौन कों से चार देश है Ethiopia, Somalia, Djibuti और साथी साथ में Eritrea ध्यान रखने के एक बहुत असान तरीका है यहां पर इसको ऐसे seed करके ध्यान रखना ठीक है ना seed मतलब S से Somalia, E से Eritrea, E से Eritrea, E से Ethiopia और D से जीबुटी तो यह चार देशों से मिलकर पूरा का पूरा बनता है horn of Africa हम बात कर रहें किसकी एथियोप क्या की इस एरिया में जहां जहां पर बेसिकली यह बिमारी फैली भी है तो उस पुरे बिमारीों का जो मैप है वो इस पर्टिकुलर कंट्री ने तयार गया है इस वज़ा से जो यह बिमारी है यह काफी ज़्यादा न्यूज में बिमारी का नाम है African Animal Tripanosomosis ठीक है आ गया आते हैं अब थोड़ा बिमारी के बारे में बात करते हैं यह AAT है कि अब इसको मैं AAT बोलूँगा वरना बोलने में काफी परिशानी हो रही है ठीक है ना यह जो बिमारी है यह होती है बेसिकली एक parasitic protozoa के माधियम से एक protozoa है जिसका नाम है Tripanosomus इसकी वज़ा से होती है अब यह protozoa फैलता कैसा है यह transmit होता है एक fly की मदद से यह जो आपको दिख रही ही ना fly इस कौँ लोग बोलते हैं set से fly, set से fly की वजह से यहां पर यह transmit होता है ठीक है यह बिसकली क्या करती है आफरिका के अंदर जातर खून चूसने का काम करती है मदुमक्की यह fly कहलो या मखी कहलो यह जो बेसिकली यहां पर यही मखी जो है लगातर transmit करती है इस particular बिमारी को ठीक है यह बात ध्यान में रखना उसके बाद में जादतर यहां पर यह बिमारी आपको महा के गाए बहसों के अंदर देखने को मिल जाती है उनके अंदर जातर यह बिमारी यहां फैली हुई है ठीक है तो यह क्या है बेसिकली यहां पर एक protozoa, tyra, penosomes की वज़ा से यहां पर बिमारी फैलती है और यह इसको create करता है इविन यह बिमारी इंसानों के अंदर यानि की आफ्रिका के अंदर जो लोग हैं जो humans हैं वहां पर भी फैल जाती है इसको हम लोग sleeping sickness के नाम से भी जानते हैं ध्यान अतना ठीक है ना बाकी कई सारे projects आज के समय पर चलाया जा रहे है इस बिमारी को रोकने क research innovation के माध्यम से इस बिमारी को ठीक करेंगे तो यह जो पैसा European Commission ने लगाया है यह अगस्ट 2021 से अगस्ट 2025 तक खर्चा जाएगा African countries जैसे की South Africa, Burkina, Faso, Camryn, Ivory उसके बाद में Mozambique, Uganda इन सब देशों के अंदर यहां पर यह पैसा लगाने वाले हैं ताकि इस बिमारी को tackle किया जीवे जो कि यहां पर कभी कभी आप देखोगे इनसानों के अंदर में भी काफी सारी जो बिमारिया है उसको उत्पन करते हैं ठीक है बहुत सारी जो बिमारिया है उनको यहां पर पैदा कर देते हैं जो बिमारिया पैदा करते हैं तो उनको हम लोग कार प्रोटोजवा कह आए ना उसकी बारे में चर्चा किया रही है तो यह बिमारी कैसे फैलती है इस फ्लाई की वज़से फैलती है यह हम लोग नहीं पर समझ लिया यह फ्लाई यहाँ पर इस प्रोटोस वा को इंसानों के अंदर यहाँ पर फैला देती है ठीक है बात क्लियर हो गई आगे आता है अगले आर्डिकल के तरफ नेक्स्ट आर्डिकल काफी इंपॉर्टेंट होने वाला यहाँ पर हम एक इंपॉर्टेंट परसनलिटी के बारे में चर्चा करेंगे काफी जदा यहाँ न्यूज में है रिसेंटली क्या हुआ है कि हमारे प्राम इनिस्टर ने शद्धांजली दी है रानी वेलू नचेर जी को इनकी बर्थ एनिवर्सरी के उपर इस वज़ए से यहाँ पर यह पर यह पर समझने की कोशिश करेंगे आपका हिस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है तो न्यूज क्या है यह तो मैं आपको बता दिया रानी वेलू नचेर जी के ब 1730 में तो रिसेंटली जो तीन जरवरी निकली है ना इसी वज़ा सा यहाँ पर इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है उसका सेलिब्रेशन यहाँ पर किया लिया है इनका जन्ब कहां पर होता है तामिल नाडू के अंदर जो रमन्था पूरम है वहाँ पर हुआ था यह पहली पूरी तरह से यह लड़ाई कर रही थी अंग्रेजों से उसके बाद में इनको काफी ट्रेन भी किया गया अलग लग वार के अंदर यहाँ पर यह ट्रेन हो चुकी थी मार्शल आर्ट और उसके बाद मार्शल आर्ट में भी जैसे वालारी सिंबलम यानि कि कुछ ऐसी लड बताई जाती है इस परडिकलर आर्टिकल में तो कई सारी इमेज़ेस यहाँ पर आप देख पाऊगे रैनी वेलू उनचेर जी के यहाँ पर कुछ इमेज़ेस आपको नजर आएंगी बाकि यहाँ पर बाद में यह शादी करती हैं एक किंग से किंग ओफ शिव गंगा ठीक जब यहाँ पर इनके हस्बेंट को मार दिया गया तो फिर उसके बाद में यह कॉलिबरेशन करती हैं हैदर अली और साथी साथ में गोपाल नाइकर के साथ में कॉलिबरेशन करने के बाद में यहाँ पर यह वार लड़ती हैं ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में और यहाँ पर एक Victorian 사람들이 आप पह सकते हो कि उबर कर आती है। आप कह सकते हो कि हां पर इनके कि जीत जो हैं वो यहां पर हम देख सकते हैं Britishers के अकेंच में ठेक्ए पावरज आती है जीतने के बाद में वह सारी जो पावर्स हैं मारूदू brothers को दे देती हैं मारुदू brothers को यहाँ पर पावर्स जो है यह प्रोवाइट परवा देती हैं ताकि वो हमारे country को administer कर सकें यह powers मारुदू brothers को दी गई थी 1780 में ताकि हमारे देश को administer कर सकें इन powers के मादियम से ठीक है न तो बात ध्यान रखना आप से यहाँ पर पूछा जा सकता है मैं बिल्कुल एकदम short चीजे लेकर आया हूँ यानि कि जैसे article चर्चा में है न तो इस article के बिल्कुल जो भी काम काम की चीज़ हैं सिर्फ वो वो मैं आपको बता रहा हूँ इस विससे अंदर हमने देखा आए कि अभी दुनिया बर में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है दुनिया बर में नहीं कहेंगे तो फिर भी यहाँ पर हम देखोगे नौर्थ के अंदर काफी ठंड पड़ती हुई निजर आ रही है अभी इंडिया में यहाँ पर आप देखोंगे नर्दन साइड में बहुत ज़दा ठंड पढ़ रही है इवें उपर की साइड में और ठंड होनी चाहिए थी है ना नौर्थ की साइड में और ठंड होनी चाहिए जैसे रशिया, फ्रांस और ये सारे देश हो गए नेदरलेंड, चेग रिपबलिक, लिथुएनिया, लात्विया ये सब जम जाते हैं बरफ में इस समय भरपूर मातरा में बरफ पढ़ती है लेकिन हुआ क्या इस समय वहाँ पर बरफ दिखाई नहीं पढ़ रही है तो गर्मी काफी ज़दा बढ़ चुकी है, जहां ठंड बढ़नी चाहिए वहाँ पर वो गर्मी बढ़ चुकी है तो इस वज़़ा से यहाँ पर ये आर्टिकल न्यूज में है तो अभी के समय पर, विंटर के समय पर वहाँ पर हीट वेव देखने को मिल रही है यानि कि आप कह सकते हो, गर्मी की जो लू है ना, वो वहाँ पर चलती हुई नजर आ रही है यूरोप के अंदर में हाला कि टैंपरेचर इतना नहीं गिरा है, फिर भी काफी ज़दा गिर चुका है, आप ऐसा कह सकते हो इसको हम लोग बोलते है हीट डोम, तो यूरोप के अंदर हीट डोम बना है, इसी वज़ा से यहाँ पर इन्यूज में है ठीक है, तो हीट डोम क्या होता है, आपको समझा दूँगा, देखो वैसे क्या होता है, टैंपरेचर वहाँ पर माइनस 11, माइनस 15 डिग्री सेल्शेस होता है, वो टैंपरेचर बढ़कर आज के समय पर 10 से 20 डिग्री सेल्शेस के आसपास पहुंच चुका है तो इस वैसे लोगों को गर्मियां बहुत लग रही है आज के समय में, ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ कौन कों से देशों की, यूरोप के अंदर 7 देश हैं ऐसे जहां पर गर्मी पढ़ रही है, जबकि वहाँ पर हर साल बरफ रहती है, पूरे साल बरफ रहती है और इस समय तो बहुत बुरा हाल होता है, लेकिन इस समय गर्मी पढ़ती हुई नजर आ रही है, कहां कहां पर पॉलेंड में, डेन्वार्क में, चेक रिपबलिक, नेदरलेंड, बेलारूस, लित्विनिया और लात्विया, इन देशों की बात यहां पर की जा रही है, ठीक है न, क्यो यहां पर गर्मी के ओपड़ रही है, क्योंकि महां पर हीट डोम बना है, तो हीट डोम क्या होता है, अभी मैं आपको आगे समझाओंगा, वैसे तो यहां पर टेंपरेचर इस समय माइनस में चला जाता है, लेकिन अभी के समय पर यह टेंपरेचर दस से बीस डिगरी पूरे-पूरे साल ठंड में यहां, क्योंकि पूरे साल ठंड पढ़ते तो ठंड में रहते हैं, तो इस समय पर इनको थोड़ी जादा गर्मी लग रही है, तो दस से बीस डिगरी सेलिशलिशल्स पहुचा, हीट डोम की वज़ा से इस वज़ा से यह निउस में बना वाए, तो हीट डोम बेसिकली जोग्रफी के पॉइंट अव्यू से इंपोर्टेंट है, आप से डिरेक्टली सवाल बन सकता है हीट डोम के बारे में, तो आप समझते है हीट डोम क्या होता है, देखो यहां पर आप एक परडिकुलर पिच्चर देखोगे, ठीक है, डोम क्या होता यह बिसिकली डोम कहलाता है, इसके अंदर जो हीट है जो गर्मी है वो भर जाती है, इसको हम हीट डोम बोलता है, तो कहोगे ऐसे कैसे, तो मैं आपको पीछे रीजन समझाता हूँ, क्या-क्या होता है, हीट डोम कब होता है, जब जो हाई प्रेशर होता है यह वाम एयर को कर देता है इस particular region में लंबे समय तक आप मतलब क्या मैं आपको समझाता हूँ यह नीचे जमीन होगी जमीन में से क्या हो रहा है यहाँ पर जो basically हाँ पर हमारी गरम हवाई ना वो उपर उठ रही है उपर उठ रही है लेकिन आपको पता होगा कि पृत्वी के जब पूरा का प उपर उनका हम लोग jet streams बोलता है ठीक है तो जब यह jet streams और ज़्यादा चौड़ी हो जाती है बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है चौड़ी होने के साथ साथ जब यह चौड़ी हो जाती है तो बहुत दीरे दीरे बैती है और कभी कभी पर यह jet stream बहुत ज़्यादा इतन stream होती है और यह बहुत ज़ादा ठंडी हो जाती है मैंने आपको बताया ठंडी रहती है और जब एक समय पर यह काफी चौड़ी हो जाती है तो यह चौड़ी होने के बाद में जो waves है यह काफी ज़ादा बड़ी हो जाती है broad हो जाती है तो यह जो waves है यह उपर high pressure बना वाए, उपर यहाँ पर जो jet stream से वो चल रही है, बड़ी बड़ी चोड़ी चोड़ी jet stream से चल रही है, उपर high pressure बना वाए, नीचे से जब यह गरम हवा उठ रही है उपर, तो गरम हवा उपर जाकर इस से बाहर नहीं निकल पाती है, यहाँ पर दबी रह जाती ह क्या क्या गरम हवा को नीचे ढगेल कर इसके अंदर ही बंद कर दिया, तो यह जो basically dome बन जाता है, इसके अंदर जो गरम हवा वो trap हो जाती है, तो क्या करता है, ध्यान रखना आप से पूछा जाए, कौन सा pressure जो है गरम हवा को trap करता है heat dome में, तो high pressure जो है गरम हवा को यहाँ पर फसा देता है, तो यह हवा कहीं पर भी निकल नहीं पाई, जब निकल नहीं पाई तो इससे यहाँ पर क्या हो गया, इससे यहाँ पर यह जो particular area है वो बहुत जादा गरम हो गया, तो वही चीज़ यहाँ पर आपको इधर यूरोप के अंदर देखने को मिलती है, उपर जो ठंडी हवाई है वो चोड़ी होने के बाद में, बहुत धीरे चलने के बाद में कभी-कभी रुख भी जाती है, जिसकी चकर में जो गरम हवा जा रही है, वो यहाँ पर थम जा रही है, बैसिकली रुख जा रही है, वो उपर नहीं निकल पा रही है, और उसकी चकर में उस पर्टिकुलर एरिया में बहुत जादा गर्मी हो जा रही है, ठीक है, और जो गरम हवाई उस एरिया में जब तक फसी रहेंगी, जितने लंबे समय तक फसी रहेंगी उतने में आप देखोगे गर्मी जो है वो बढ़ती चली जाएगी ये मैंने आपको बता दिया ठीक है तो heat wave के बारे में आपने समझ लिया heat dome का formation basically jet stream के उपर depend करता है ये मैंने आपको बता दिया jet stream जो की basically high atmosphere पर यानि कि जो हमारा वाता वरल है बिल्कुल उंचाई पर जो हवाई बहरी होती है उसका हम jet stream बोलता है तो jet stream जो basically बहती है ना इसका wave like pattern है wave like pattern तलब इस प्रकार से लहरों में यहाँ पर यह बहती है यह मैंने आपको बताया north से south में बहती है और फिर उसकाद में फिर से यहाँ पर north में बहती है लेकिन मैंने आपको बता है जब ये waves बड़ी हो जाती है चौड़ी हो जाती है उसके आदमें ये बहुत दीरे-दीरे चलती है कभी-कभी यहाँ पर एक जगत थम भी जाती है तो इसकी चक्कर में यहाँ पर होता ही है कि जो यह heat dome है वो बन जाता है और गरम हवा भी पर फस जाती है क्योंकि high pressure उस गरम हवा को नीचे ढखेल देता है क्योंकि मैंने आपको बता है जट स्ट्रिम ठंडी हवाए है ठंडी हवाए मतलब high pressure और वो high pressure क्या करता है गरम हवा को अंदर दवा कर रखता है इसी को हम लोग यहाँ पर heat dome बोलते हैं ऐसे instances पहले भी कई बार देखने को मिले हैं ये तो हम साल 2023 में देख रहे हैं इससे पहले साल 2021 में already heat dome बना था कहां कहां पर western Canada में US में heat dome बनकर आया था उसके बाद में कई सारे और भी अलगलग countries के अंदर ही heat dome बनकर आया है ऐसे बाते भी बताई जा रही है ठीक है बात clear हो गई यह क्या हो गया यह बिसिकली एक खाली है एक सेकंड लुक जाओ वहाँ पर कुछ नहीं है वो आर्टिकल हम पहले cover कर चुके है इस चकर में वो मैंने आर्टिकल को skip करा है वो आर्टिकल दुबारा से आ जया था इस चकर में उसको तयार नहीं किया है अगला नियूज आर्टिकल और जदा important है देखो यहाँ पर यहाँ पर यह हमने AIR से लि जाता हैं तो आपको समझाता हूँ कि world braille day क्या होता है इसका मतलब यहाँ पर क्या होता है हर साल 4 जनवरी को ये दिन YouTube किया धायाँ हर साल 4 जनवरी नाम दे दिया गया World Braille Day ठीक है तो मैं आपको बहुता है France काई एक Lewis Braille है इन्ही के नाम पर क्योंकि इन्होंने क्या किया था Braille Language को, Braille भाषा को ढूंडा जो Braille भाषा है ना इसको 1809 में ढूंडा है इन्होंने जिसके basis पर यहाँ पर क्या होता है कि इनको basically इनके नाम के उपर एक दिन को मनाया जाता है जिसका मैंने नाम बताया World Braille Day अच्छा Braille भाषा कौन सी होती है तो यहाँ पर यह देखो काफी सारे ऐसे बच्चे होते हैं काफी सारे ऐसे लोग होते हैं जो देख नहीं पाते हैना blind होते हैं या उपर छोटे-छोटे दाने आपको दिख रहे होंगे जो की उठे-उठे यहाँ पर बने वे हैं डॉट-डॉट्स दिख रहे होंगे रेस डॉट्स जिसको हम लोग बोलता है तो यह अलग-लग पैटर्स पर बनाए गए और यही यहाँ पर जो ब्रेल लेंगवेज है इसको आगे बढ़ाने के लिए क्या होता है हाँ पर जो चार जैनवर ही है इसको हम लोग वर्ल्ड ब्रेल डे की तरह देखते हैं ठीक है बात क्लियर हो गई और इस दिन यहाँ पर हम लोग आवेरनेस एक जारुदा फैलाते हैं कि भले ही यहाँ पर जो लोग है भले ही वो देखना पारे हो लेकिन उनके पास में कमुनिकेशन करने का एक बहुत अच्छा यहाँ पर आपका सकते हो यह जरिया है ब्रेल इसके माध्यम से वो चीजों को समझ पाएंगे इस पैटर्न के उपर हाथ से वो समझ पाएंगे कि वो पैटर्न क्या है वो क्या चीज है तो यह चीज यहाँ पर उनको हल्प करेगी बहुत ज़ादा क्या बात की गई है महाधई के बारे में महाधई जो water sharing dispute है उसके बारे में आपको बताओगा महाधई नधी जो है न इसका पानी को लेकर इसकी पानी को sharing को लेकर बहुत लंबे समय से विवाद चल रहा है और वो विवाद जो है वो आज के समय पर काफी ज़दा बढ़ चुका है तो मैं आपको समझाता हूँ बहुत सिंपल से शब्दों में आखिरकार वो विवाद क्या है क्या है कालसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट वो भी मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा तो हुआ क्या है नियूज क्या है पहले हम उसको समझ लेता है 30 दिसंबर 2022 की बात है यानि कि जब हमारा साल पिछला साल खतम हुआ है तो 30 दिसंबर 2022 को करनाटका के चीफ मिनिस्टर बस्वराज बोमई इन्होंने अपनी legislative assembly से ये बोला कि सरकार ने यानि की उनकी सरकार ने基本 clearance रिसीफ कर लिया है उनकी राजसरकार को एक clearance मिल चूका है केंसरकार के side से और वो clearance किस चीछ को लेकर है महादः नदी के उपर यहां पर project लगाने का क्योंकि महादः नदी के उपर ये project लगाने को लेकर ही विवाद चल रहा है करनाडिका चाहता है कि यहाँ पर हम लोग महादरी नेदी के उपर दो बांद बना ले इस बांद के माध्यम से करनाडिका को पानी मिलेगा लेकिन गौई यहाँ पर यह बांद बनाने यह dispute था गौई यहाँ पर इसके अगेंस्ट में खड़ाता है करनाटिक अब इस प्रोजेक्ट को डवलप करेगा ठीक है बात क्लियर होगी तो मैं आपको समझातों आखिर कर क्या है ये पूरा का पूरा कालसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट ठीक है यहाँ पर आपको ये मैप दिखेगा इस मैप में आपको यहाँ महराष्टरा दिखेगा महराष्टरा के जस्ट नीचे आपको ये करनाटिका दिखेगा करनाटिका के जस्ट बरावर में आपको यहाँ पर यह गोवा दिख रहा होगा सॉरी यहाँ पर बिसिकली गोवा आपको नजर आएगा करके देखोगे तो यहाँ पर आपको देखे करनाटका है जो डाक कलर है यह करनाटका है और जो यह लाइट कलर है यहाँ पर यह गोवा है इन दोनों के बीच का बॉर्डर आपको यह देखने को मिल जाएगा यह इन दोनों के बीच का बॉर्डर है तो होता कि है करनाटका से एक नदी निकलती है, जिसको हम लोग बोलता है, महादई नदी, महादई नदी यहाँ पर इस प्रकार से वेस्टन घाट से निकल कर आती है, और निकल कर आकर यहाँ पर इस प्रकार से बहकर जाती है, ठीक है तो महादई नदी यहाँ पर करनाड़का से निकल कर आई और बहेकर इस प्रकार से चली गई तो करनाड़का में क्या हो रहा है कि अभी के समय पर ये जो एरियाज है कुछ ऐसे एरियाज है कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट जैसे धारवड, गाड़क, बल्यागवी कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, जहाँ पर पानी की बहुत जदा कमी है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं, जहाँ पर पानी की बहुत जदा कमी है, पानी प्रॉपरली नहीं है, ठीक है, यहाँ पर भी एक नदी इस प्रकार से निकल कर जाती क्योंकि यहाँ पर करनाट कम है पानी की काफी सदा कम है लोगो पानी नहीं मिल पा रहा है ठीक है तो आपको गए ठीक है तो पानी कैसे ले जाय जा रहा है पानी ले जाने के लिए दो डैम बनाए गए गए अलग लग नदी के ओपर अभी आपने कालसा बंदूरा सुनाए न बना दिया, इस सायक नदी पर एक डैम बना दिया, बंदूरा डैम, और इधर कालसा के उपर यहां पर बना दिया डैम, एक कालसा डैम, तो एक डैम यहां हो गया, इससे क्या होगा, करनाट का पानी स्टोर करके, क्या करेगा, पानी स्टोर करने के बाद में इस प्रकार से माल प्रवह नदी के अंदर भेज देगा और ये जो पानी है फिर इधर के लोग यहाँ परודה कर पाएंगे ठीक है बात क्लियर हो गई तो कहोगे इसमें क्या प्रॉब्लम हो गई इसमें प्रॉब्लम हो गई कि ग गोवा का कहना ये था कि सारा पानी यहाँ से जो भी पानी निकल क oppose कर रहा था तो अभी यहाँ पर सरकार ने जो भी अपने suggestion से वो जारी करें हैं बोला है कि आप इस प्रकार से काम कर सकते हो तो सरकार ने क्या बोला है मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में समझाता हूँ जो ट्राइबुनल उसने क्या बोला है देखो एक ट्राइबुनल बेसिकली बनाया गया था पिछली वाली सरकार के थुरू नेवंबर 2010 में तो ट्राइबुनल ने 2018 में बेसिकली अपना एक suggestion दिया और ये बोला कि जो भी पानी है इस पानी बाट दिया जाएगा कुछ पानी यहाँ पर करनाटका को मिल जाएगा कुछ गोवा को मिल जाएगा और कुछ महराष्ट्रा को मिल जाएगा अपने इसाब से पानी बाट लेंगे तो इससे कोई यहाँ पर basically महराश्टर को दे दिया गया तो यह इस प्रकार से यहाँ पर सरकार का एक notification था जिसको 2020 February में जारी किया गया था कि आप इस basis पर काम कर सकते हो और इस basis पर यहाँ पर जो करनाड का है वो यहाँ पर dam बना भी सकता था तो यहाँ पर अब क्या है कि यह जो approval है वो यहाँ पर करनाड का सरकार को मिल चुका है सरकार को यहाँ पर clearance मिल चुका है अब वो यहाँ पर क्या करेंगे अपना जो project वगरा वो बनाएंगे जो कि लंबस समय से रुका पड़ा था ठीक है तो ध्यान अकना महादई क्या है महादई रिवर कहां पर कहां से निकलती है जैसे मैं आपको बताया ध्यान अकना महादई नदी कहां से निकलती है महादई नदी originate होती है भीमकर्ड वाइलेक्स सेंचरी से ठीक है यह कहां पर है यह basically गुजरते वे अरेबियंसी में इंगर जाती है ठीक है clear हो गई बात चलो आगया आते हैं तो आपसे सवाल यहां पर बन सकता है इसको लेकर भी अगले आर्टिकल में अगले आर्टिकल में बात किए यह national commission for schedule tribes के बारे में तो basically national commission for schedule tribe है क्या हम इसको थोड़ा सा समझेंगे यह recently news में आया है अच्छा news में क्यों आया है news में इसलिए आया है क्योंकि national commission for schedule tribe ने हाल ही में यह बोला कि जो अभी हम जंगल को बचाने के लिए rules and regulation लेकर आएं हैं ना साल 2022 के अंदर यह कही न कहीं जंगल में रहने वाले लोगों के rights को वोईलेट करेगा इस प्रकार से यहां पर यह जो schedule tribe वाली body है यह लगाता news में आ गई है यह यहां पर एक बात छेड़ चुकी है यह पिछले कई बार news में आई वी है national commission for schedule tribes तो मैं आपको समझाता हूँ इस NCST body के बार में क्योंकि काम की चीज यही है जो examination में पूछी जाएगी तो समझते है national commission for schedule tribe बेसिकली एक ऐसी body है जिसको बनाया यह था साल 2004 में ठीक है समिधान के अंदर कई सारे provisions है तो मतलब यह एक constitutional body है क्योंकि समिधान के अंदर इसके बार में जिकर किया जा है तो यह एक constitutional body है इस body को बनाया यह था article 338 को amend करके article 338 में हमने क्या कर दिया संशोधन कर दिया बदलाब कर दिये और वो जो संशोधन ने वो संशोधन करने के बाद में हमने article 338 A को add कर दिया आगे A जो है न यह हमने लगा कर एक नया जो है portion इसमें add कर दिया ठीक है तो संशोधन यह कौन सा था 89th Amendment Act था 89 Amendment Act के तहत हम लोगों ने इस particular body को बनाया National Commission for Scheduled Tribe इससे पहले भी हमारे पास में बाड़ी हुआ करती थी जिसका नाम था National Commission for Scheduled Cast and Scheduled Tribe लेकिन हमने बाद में इस amendment के बाद में इस body को बनाया इस body के दो हिस्से कर दिये गा यानि कि Scheduled Cast के लिए अलग बना दिया गया और Scheduled Tribe के लिए अलग बना दिया गया तो basically हम भी हम बात कर रहे है National Commission for Scheduled Tribes के बारे में ठीक है ना दियान अखना तो बात क्लियर हो गई कि इस body को 2004 बनाया गया और एक सम्विधान एक Constitutional body है ये तो National Commission for Scheduled Tribe के अंदर में यहाँ पर आप देखोगे एक चेयर परसन होते हैं एक वाइस चेयर परसन होते हैं जो कि तीन साल तक यहाँ पर सर्व करता है बात क्लियर हो गई इनका काम क्या है? इनका काम है कि जो भी हमारे देश में Scheduled Tribes रहती है ना उनको सम्विधान के अंदर जो जो Protection मिली है वो Protection प्रोवाइट करवाना उनकी जो भी Complaints हैं उन Complaints को देखना उनके पास में जो भी हक हैं जो भी Rights हैं उनके Rights की Protection करना उनके लिए यहाँ पर जो Development है वो करना वो सारे काम यहाँ पर National Commission for Scheduled Tribes के पास में देखने को मिल जाते हैं उनके लिए जो Welfare Schemes वगरा है क्या क्या जरूरत है उनको Welfare Schemes की उसके लिए एक Report त्यार करके President को देना उनके Development के लिए उनके विकास के लिए क्या क्या जरूरत है वो Report त्यार करके यहाँ पर सरकार को देना वो सारा काम National Commission for Scheduled Tribes का होता है तो मतलब National Commission for Scheduled Tribes किसलिए है हमारी Scheduled Tribes को Protection देने के लिए है अगले आर्डिकल पर आता है नेक्स्ट आर्डिकल भी हमारा Indian Express का यहाँ पर क्या बात की जा रही है South Asian Black Carbon Aerosols के बारे में डिसक्शन किया जा रहा है जो Black Carbon Aerosols हैं यह बेसिकली अभी के समय पर तिब्बेतन प्लैट्यू के अंदर तिब्बत के अंदर जो जातर Glaciers हैं जातर आपको बरफीले पहाड देखने को मिलेंगे वहाँ पर यह Black Carbon जमा और इस जमने की वज़ा से उसने बहुत सारा Lost कर दिया बहुत सरे बरफ को पिगला दिया है बहुत सरे पहाड पिगल चुके हैं बरफीले पहाड ऐसा यहाँ पर बोला गया तो इस वज़ा से South Asian Black Carbon Aerosol लगातर न्यूज में है तो यहाँ पर हम समझेंगे आखिरकार यह Black Carbon Aerosol क्या होता है तो न्यूज क्या है यह तो मैंने यहाँ पर आपको समझा दिया है Recently एक study होती है उस study के मादम से यह पता चलता है कि काफी सारे जो ग्लैशनर से तिबतन प्लैटियू के अंदर वो खतम होते जा रहे है इस Black Carbon Aerosol के मादम से तो Black Carbon Aerosol क्या होता है Black Carbon जो काला कार्बन है न यह कैसे निकलता है जैसे माल लो हमने कोई fossil fuel जलाया कोईला जलाया वो पूरा नहीं जला कोई भी समयन पूरा नहीं जलता थोड़ा बहुत बचता है तो उसमें से यहाँ पर क्या होता है यह Black Carbon निकल कर आता है और जो South Asian region आपको जो देखने को मिल रहा है बिल्कुल तिबतन प्लैटियू के बराबर में यहाँ पर सबसे ज़ादा Black Carbon emission होता है पूरे दुनिया भर में तो South Asian region के अंदर भी South Asian region के अंदर सबसे ज़ादा Black Carbon का emission होता है सबसे ज़ादा Black Carbon दुनिया में यहीं से South Asian region से निकल कराता है जहाँ पर इंडिया वगरा भी आपको देखने को मिलेगा बहुत सरी studies ने ये बताया कि जो ये South Asia है ये काफी सरा black carbon जो है बनाता है मतलब यहां से निकलता है और वो निकल कर black carbon हिमालियास तक जा रहा है तिबतन प्रैट्यू तक जा रहा है वहाँ पर जो बरफीले पहाड है वहाँ पर जा रहा है और फिर उन पर वो चिपक जाता है चिपकने के बाद में उनको पिगला देता है अब आपको ऐसे कैसे पिगला देता है तो यहाँ पर आपको एक picture दिखाता हूँ ब्लैक कारबन को हम लोग basically सूथ भी बोलता है ठीक है एक solid particle होता है छोटा सा आपको यहाँ पर यह पर पार्टिकल देखने को मिलेगा काला कलर का ठीक है होता क्या है कि आपने कोई भी समान जलाया तो उससे यहाँ पर मतलब वो पूरा नहीं जला उसमें से यहाँ पर छोटे छोटे यहाँ ब्लैक कारबन निकल जाते हैं और फिर वो उड़कर इदर उदर पहुँचते रहते हैं इनके अंदर शमता यह होती है कि यह बहुत जादा गर्मी को एब्जॉब करते हैं यानि सूरे की गर्मी को सबसे जादा एब्जॉब करने की ताकत इनके अंदर होती है तो यह क्या होता है जब यह उड़कर किस पे हमारे बरफ के उपर ग्लैशर्स के उपर छिपक गए ब इंडिया और चाइना सबसे बड़े एमिटर है ब्लैक करवन के जैसे मैंने बोला है पूरा साउथ एशा के अंदर सबसे धा ब्लैक करवन एमिट होता है ये आपको पता भी होना चाहिए तो आई हूप आपको यह बात ब्लैक करवन के रिगार्डिंग पता चल चुकी होगी आगे आते हैं, फिर उसके आद एक चीज और बताई जा रही है, कि साल 2007 से लेकर साल 2016 के बीच में आप देखो गे ना, ब्लैक कारवन की वज़ा से, कई सारे ग्लैशर्स के अंदर बहुत बड़ा लॉस हुआ है, कई सारे ग्लैशर्स पूरी तरह से पिघल चुके हैं, यह बा बात की जारी है, डाइबैक डिजीज के बारे में, डाइबैक जो डिजीज है ना, यह पेडों के अंदर इस प्रकार से आप देख पाऊगे, यह बिमारी फैल जाती है, इसको, इसमें क्या होता, लकडी को चड़ा देती है बिमारी, साधे साथ में जो पत्ते होते हैं, उन हमारे देश में 1990 में देहरादून के पास में आपका सकते हो उत्राखंड में यह पहली बार मतलब रिपोर्ट करी गई इसके बार में जानकारी आई थी लेकिन सबसे पहली बार नोटिस करी गई प्रॉपरली पता चलता है तिलंगना के अंदर साल 2019 में जो डाइबैक से यहाँ पर बिमारी फेलती है तो यह जो डाइबैक डिजीज है यह क्या करती है पत्तों को सुखा देती है मैं आपको बता है पेड को सड़ा देती है पेड की जो उम्र है वो पुरी तरह से घटा देती है पेड का जो फल बनाने की ताकत होती है वो सब खतम हो जाता है फ में कीड़े भी लग जाता है तो वो पेड़ और जल्दी खतम हो जाता है तो वो हालात भी यहाँ पर देखने को मिलता है ठीक है तो यह डिजीज जो है ना सबसे ज़्यादा नीम के पेड़ को परिशान करती है यहाँ पर आपने ध्यान में रखना है तिलंगना के अंदर कुछ important questions है तो जो भी आपने discussion अभी सुना है उन सबके questions में आपको read करकर बढ़ाऊंगा आप उनके answer नीचे comment section में देते वे चलना फिर at the last यहाँ पर अपना score लिखना कि आपने कितने questions अहीं किये हैं तो सबसे पहला जो question है वो बात करता है world braille day के बारे में तो world braille day है इस अभी यहाँ पर आपने दूसरा question देखना है अभी हमने कालसा बंदूरी नाला project के बारे में पढ़ा था याद होगा तो जो कालसा बंदूरी नाला project है ना यह कौन सी नदी के उपर बनाया जा रहा है यह आपको बताना है महाद़ी नदी कावेरी नदी पेरियार या फिर option जाता है ठीक है तो कालसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट कौन से नदी के उपर है जरा फटा-फट यहाँ पर इसका अंसर दो चलो अगला एक क्वेशन को देखता है नेक्स क्वेशन पर थोड़ा फोकस करना यह थोड़ा सा यह पर आपको कंफ्यूज कर सकता है अभी हमने थोड़ देर पहले नैशनल कमिशन फॉर शेडियूल ट्राइब्स के बारे पढ़ा था तो नैशनल कमिशन फॉर शेडियूल ट्राइब्स के चलो, आगे आते हैं, अगले question को देखते हैं, अब भी हमने थोड़ दर पहले black carbon के बारे में चर्चा की है, थोड़ दर पहले मैंने पढ़ाया है, है ना, तो black carbon aerosols के reference में, again आपको दो statements दिये गए हैं, बताना यह कि कौन सा statement सही है, पहला statement, जो black carbon aerosols होता है, इनको ये basically बन absorb करते हैं, sunlight को absorb करने की ताकत इनमें जादतर होती है, ठीक है, दूसरा statement बोलता है, कि जो South Asian region है, यहीं पर सबसे ज़ादा black carbon का emission होता है, पूरे दुनिया भर में, बताओ कौन सा statement सही है, option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर option D दोनों के दोनों गलत है, जरा attempt करो इसके answer क सारे के सारे answers में आपको एक साथ बताऊंगा एक खटे, अगला question, dieback disease के बारे में, अभी हमने थोड़े पहले dieback disease के बारे में पढ़ा था, तो dieback disease के reference में, आगेन आपको दो statement से दिये गए हैं, बताना है कौन सा statement correct है, पहला statement, जो dieback disease है, यह सबसे पहली बार हमारे देश म पाया गया था, 1990s में, देहरा दून के पास में, उत्राखंड में, दूसरा statement, dieback disease होता है, एक फंगाई की वे से, एक फंगस की वे से, जिसका नाम है, FOMOPSYS, SRD, RACTI, बताओ कौन सा statement सही है, option A, one only, option C, two only, option C, दोनों सही है, या फिर option D, दोनों के दोनों गलत है, ज़रा इसका अंसर भी नीचे, comment section में, देदो, अगला question, सबसे पहला ही article हमने discuss किया था, APPU के बारे में, Asian Pacific Postal Union के बारे में, तो इसके reference में आपको दो statement again दिये गए, पहला statement, Asian Pacific Postal Union, दिहां से सुनना, ये एक specialized agency United Nation की नहीं है, not a specialized agency, दूसरा यहाँ पर, ये एक intergovernmental organization है, 32 member countries का, या ये सही है, बताओ यहाँ पर इन दोनों statement में से कौन सा सही है, जो 32 members हैं, वो Asian Pacific region से आने वाले हैं, तो इन दोनों statement को ले कर यहाँ पर बताना है कौन सा सही है, option A1 only, option C2 only, option C दोनों सही है, या फिर option D दोनों के दोनों गलत है, आप फटा-फट यहाँ पर next question पर आते हैं, अगला question, African animal type A no somosis के reference में, अभी जो बिमारी हमने पढ़ी थी न, इसके reference में दो statement फिर से आपको दिये गए, बता नहीं कौन सा statement सही है, पहला statement, यह बिमारी होती है, एक parasitic protozoa, trypanosomes की बजा से, दूसरा यहाँ पर इन बिमारी फैलती है, monkey के काटने से, बताओ यहाँ पर क आगे आते हैं, अभी हमने थोड़ देरे पहले, रानी नेलू नेचियर जी के बारे में पढ़ा था, ठीक है, तो अब यहाँ पर इनके reference में आपने question एक solve करना है, यह कौन थी, option ने हिंदी फिल्म आटिस्ट थी, option नंबर B, former judge of madras high court थी, option C, zero scientist या फिर इनमें से कोई नही जरा फटा फटनिया पर इसका answer आपको नीचे comment section में देना है, वैसे answer इसका देखी किया होगा, अगला question, अभी मैंने heat dome के बारे में आपको पढ़ाया था, याद होगा, heat dome के reference में again यहाँ पर आपको question देखने को मिलेगा, heat dome के reference में again दो statements दिए गए, पहला statement, heat dome कब बनता ह जब जो low pressure होता है ना, low pressure क्या करता है, गरम हवा को महाँ पर फसा लेता है, low pressure क्या करता है, गरम हवा को फसा देता उस region के अंदर में, क्या ऐसा है, दूसरा option बोलता है कि heat dome का जो formation होता है ना, यह basically jet stream के behavior पर depend करता है, jet stream का जैसा behavior होगा, उसके उपर heat dome काम करेगा, jet stream जैस दोनों के दोनों गलत है, चलो आते हैं, चलो ये तो आ गए हमारे सारे के सारे questions समभत, अब फटा फट यहाँ पर answers को देखना start करते हैं, यहीं से last वले questions से answer को देखेंगे, heat dome के बारे में अभी मैंने आपको पढ़ाया था, और इसमें से बताओ कौन सा answer सही हो सकता है, statement 1 या ठंडी हवा हैं, और वो क्या करते हैं, गरम हवा को यहाँ पर trap कर लेती हैं, तो क्या होता है, high pressure यहाँ पर गरम हवा को trap करता है, इस वैसे जो पहला statement है, वो basically गलत है, दूसरा statement सही है क्योंकि jet stream के behavior के उपर, क्योंकि jet stream जो waves है न, यह जब बड़ी हो जाती है, धीरे चलन लगती हैं, तभी यहाँ पर heat dome बनता है, तो इस वैसे यहाँ पर इसके behavior के उपर heat dome का formation होता है, यह सही है, option number two आपका सही उतर देखने को मिल जाएगा, ठीक है, आगे आता है, अगला question आपसे पूछा यहा, राणी वेलू नचियर कौन थी, हिंदी film artist थी, former judge of madras high court, isro scientist य उस पर यहाँ पर एक जानकारी दी थी, बाकी यहाँ पर एक बिमारी है, African animal के बारे में, मैंने आपको बताया था, African animal जो भी बिमारी है, यह किस चक्कर में होती है, option number है, एक parasitic protozoa, trypenosomes की वेसे होती है, या फिर दूसरा statement बोलता है कि यह बंदर के काटने से होती है, बता काटने यह वेसे होते ही है, अभी हमने थोड़ देरे पहले पड़ा था, इस वैसे हैं यहाँ पर यह जो दूसरा statement है, वो हो जाएगा wrong, बाता दे रहे हैं आपने कितने questions हैं, फिर अगला question आपसे पूछा जा था, Asian Pacific Postal Union के reference में, कौन सा statement है, पहला, यह एक specialized agency United Nation की नहीं है दूसरा statement, यह एक inter-governmental organization है, 32 members का, बताओ कौन सा statement सही है, इसमें केवल और केवल second सही है, पहला गलत है, पहला इसलिए गलत है, क्योंकि यह United Nation की specialized agency है, और यह बात मैंने आपको starting में ही बता दी थी, ठीक है, आ गयाता है, फिर उसकाद में die-back disease के बारे में आपसे question पूछा पहला statement बोलता है, जो die-back disease है, यह सबसे पहली बार हमारे देश में, देहरादूर में पहला गया था, उत्तुरागंड के पास में, सही बात है, दूसरा statement, जो die-back disease है, यह एक फंजाई की वेसे, एक फफूंद की वेसे होता है, जिसका नाम है phomopsis azide recti, हाँ, बिल्कुल य उसकी वेसे, और यह बहुत सारी light को absorb कर लेता है, बिल्कुल सही बात है, हमने पढ़ा था भी, फिर दूसरा statement बोलता है, कि black carbon सबसे जादा जो produce होता है, सबसे जादा जो emmet होता है, कहां से होता है, South Asian region से होता है, ठीक है, तो यह भी सही है, तो इस वैसे option number C, जो है हमारा both one and two correct हो जाएगा, आगे आता है, फिर national commission for schedule tribes को लेकर सवाल पूछा गया था, इस body को 1994 में बनाया गया है, और एक statuary body है, दोनों में से कौन से साई है, दोनों के दोनों गलत है, क्योंकि एक basically constitutional body में आपको बताया है, और इसको 1994 में नहीं 2004 में बनाया गया है, इस वैसे दोनो के दोनों statements आपको wrong देखने को मल जाएंगे, ठीक है, आगे आता है, फिर कालसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट कौनसी नदी के उपर है, तो ध्याना करा महाद़ी नदी के उपर है, यह भी हमने थोड़ दर पहले ही पूरा कपूरा जो dispute है, वो cover किया है, अगला question में डिसक comment section बता देना, बाकी आप लोग बताना कैसी तैयारी हुई आज की, तो आपने आपर current affair भी पड़ा, अपनी test practice भी कर लिए, question भी लगा लिए है, तो इससे और ज़्यादा क्या चाहिए, ठीक है, बाकी आप लोग को बताना नींचे comment section में आपका score क्या रहा है, आपने कितने answers सही किये हैं, इसके साथ में करते हैं हम लोग अपने lecture को समापत और मिलते हैं आप लोगों से, अगले वडियो में आज कले बाइबाइ, have a nice day, thank you and जैहिंद.